आपका attractive home creation में स्वागत है आज मैं आपको एक नई डिजाइन का टॉप या ब्लाउज कैसे बनाया है उसे बताने जा रही हूँ जैसा कि यहां पर हम देख रहा हैं तीन कलर से हमने इसे बनाया है और इसे 32 साइज का बनाया है और इसमें टोटल उल 175 ग्राम लगे हैं मैक्सिमम इसमें एलो है उसके बाद यानि की एलो हमारा 125 ग्राम और जो बचे यह हैं वो ग्रीन थोड़ा सा 2-3 ग्राम हमारा यह रेट का लगा है तो इसे बनाने से पहले मैं बताना चाहूंगी कि यह जो हम देख रहा है ना इसमें दो काम हुआ है एक नीट का भी है और एक क्रॉसिया से भी है तो नीट के काम में जो है ना यह जो पोर्शन देख रहे हैं हम यह से हाफ सरकल जो दिख रहा है यहां हमने एक अपने चैनल पर अपलोड करा है जो डॉर्मीट की रूप में मैंने उसे बताया है उसी को सेम प्रोसेस से और सेम फंदे को लेते हुए हमन इसका यूज इस टॉप में किया है तो यहां से यहां तक यानि कि यह फ्लावर वाला जो पार्ट है ना यहां से यहां तक का इसे बनाने के लिए आपको मेरे चैनल के वीडियो पर को सर्च करके देखना होगा या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यानि इस वीडि में यह रीवन कैसे बना है उसे बताने जा रही है तो आईए इससे देखें इसे कैसे बनाने है इस तरह से हम देखेंगे यहां सेकेंड पार्ट जो है यह हमने त्यार कर लिया यहां पर हमने यह बॉडर बनाया है सेम जैसा हमने फर्स्ट वाला में बनाया था इस तरह से औ ये बॉर्डर बनानी के बाद सारे फंदे दस बढ़ा लिए बढ़ाने के बाद इसे एक हाइट तक तैयार कर दिया अब मैं इसे मैं अज़र करके दिखाती हूं कि इसका हाइट कितना है यह हमने यहां देखेंगे हमने यहां कि यह से यहां पे 22 यानि कि 8 इंच साड़े 8 इंच हमने इसे त्यार किया है अब सारे फंदे को ना इन सारे फंदे को अब हमें बंद कर देने हैं इस तरह से फंदे बंद करना बहुत ही आसान है यह एक एक फंदे को सीधे बनाएंगे और उल्टे में बनाएंगे और उल्टे से ही सारे को बंद करेंगे यह देखिए इस तरह से एक फंदे को बना लेंगे और दूसरे सलाई से की मदद से इस तरह से बंद कर लेंगे इस तरह हम पुरी सलाई के फंदे को बंद कर लेता है इस तरह से यहां देखेंगे यह सारे फंदे को हमने बंद कर दिया यह लाश्ट के फंदे हैं इसे कट कर लेने है यहां देखेंगे इस तरह से हमने यह दूसरा पार्ट भी त्यार कर लिया यह पहला पार्ट है और ये हमारा दूसरा पार्ट है यानि बैक साइड यह बैक साइड का पोर्षन होगा आई यह अपर का होगा अब हमें इसे जो है ना कंधे की यहां पर पट्टी बनानी है और पट्टी बना के कि इसे कैसे स्टीज करना है इस वारे मैं बताऊंगी अब यहाँ देखेंगे हमने स strategies करका से क्रोषिया से रीबन बना कर ao iṣe बनाने के लिए मैंने एक तरफ बना लिया है और इसे लिर्टीज भी कर दिया है ठीक किसी तरह हमें दूसरे तरफ भी बनाने हैं तो इसको मैं बताना चाहूंगे कि इसे कैसे बनाएंगे इसे बनाने के लिए सबसे पहले ये पीला उल लेंगे यानि यालो वाला और इस पर हम एक नोट लगाएंगे इस सेवन नमर की प्रॉश्या हमने ली है यहां देख चैन बनाएंगे वाल चैन बनाने लिए यह पहला इस्टिच हमने बनाया था उस पर इस तरह से अंदर करेंगे और इसे खीचते हुए इससे स्लिप स्टिच कर देंगे इस लिए राउंड का सेब बनेगा अब इस पर हमें वान टू थरी फॉर को चैन बनाना है फोर्चन बनाके फिर इसी हॉल से हमें इस तरह से धागे निकालने हैं वान, टू, त्री, फोर, फाइव, सीक्स, सेवन, और आइट टाइम आइट टाइम हमने धागे को निकाला है अब इस पे धागे दो बार लपटेंगे दो बार लपटनीक बाध में ।्रिपल क्रॉसया बनाने और इस ए हल्ल पे आएंगे इस तरह से धागे निकालेंगे और यह है जिसें हमने लपटा है उसे फिन्धे को पहले एक नेक्स्ट में दूसरा और फिर लाश्ट में तीसरा यानि इस तरह से ट्रपल क्रॉष्या बना लेंगे अभी इस फंदे को डिश्षा करें के टू पार्ट में डिश्षा कोऊध करने हैं इस तरह से एक पार्ट बना इस एक पार्ट को बाइंट कर देंगे है पाइंट करने के वाद एगें इसके 1-2-3 थी थी चैन मनाएंगे और फिर सारे इधर के धागे को जो हमने हाप बनाये थे रखे थे उसे बंद कर देना है लिज़ए बंद हो गया इस तरह से हमारा दो बल्ब दियार हो गया अब इस हॉल से मुफंदे को निकालेंगे और सिंगल क्रॉश यह बनाएंगे एगें इस पर वान टू थ्री फोर फोर चैनल लेंगे एगें रिपीट करेंगे एए टाइम वान टू थ्री फोर पाइव शेक्स सेवन एइट आइट टाइम धागे हमने खिचा अब फिर दो बार लपेटने हैं और फिर इसी हॉल से निकालने हैं और फिर पहले एक वान उसके बाद टू उसके बाद थ्री टिबल क्रॉश यह किया अब फिर हमें यह पार्ट करने हैं यह टू पार्ट एक अंदाज से हमें इस तरह से देखेंगे बराबर बराबर का करना है एक बल बनाया एगेन वान टू थ्री का चैन बनाया अब फिर एगेन इसे बंद कर देना है इस तरह से हमें यह रीबन बनाने हैं यहां पर मैंने इससे 123 123456789 1011 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 का रूप कम्प्लेट किया है अब हमें इस पर सेकेंड कलर लगाने हैं सेकेंड कलर के लिए मैं इस पर ग्रीन कलर का लगाऊंगी इसी लगाने के लिए यह देखेंगे जहां से हमने यह कि यह स्टार्ट किया था यानि कि इसका जू कि यह हमारा यहां देखेंगे यह हमारा हिंड है यह स्टार्ट है स्टार्ट के इस चोटी वाले जहां पर हमने फोर चैन दिया था और रूप बनाया था इस तरह से हम तरह से इससे निकाल लेंगे यहां से और यहां पर हमें वान टू ठीरी डिचन बनाएंगे अब हमें रीबन के लिए जौइंट करना है जौइंट करने के लिए देखेंगे यह घा हमारा का किनारा होगा तो बैक का किनारा पे हमें काउंट करेंगे यहां पे हमें यह जो यहां जो है नाय लास्ट पे यह वाले इस पे हम इस तरह से डालेंगे इसे मैं फिर से दिखाते हूं इसका जो यह बैक साइड का जो पॉर्सन है इस पे हमने इस तरह से स्टीच किया स्टीच करने के बाद यह जो स्टीच है तो फिर से देखेंगे हम इस पे ग्रीन लगाएंगे यह जैसे कि यह फर्स्ट बनाया था जो स्टार्टिंग जहां से किया था वहां पे लगाने है वहां पे यह पॉर्सन यहां पे यह जो है ना इस पे आएंगे इस कॉर्नर से हम ग्रे लूल को लगाएंगे इस तरह से हुक बना लेंगे और इस तरह निकालेंगे और यहां पे वान टो थ्री त्री चैन बनाएंगे अब हमाएंगे बैक साइड किनारा इस किनारे पे जोइंट करने हैं तो इससे जो है ना इस तरह से करना है यह हमारा उल्टा है इससे हमें इस तरह से सीधा करना है ऐसे प्रंट रखे और अब हम इसका कॉर्णर हम स्टीच करेंगे और कॉर्णर स्टीच करने के लिए बस इसके कॉर्णर पर जाना है और फिर हमें सिंगल क्रॉस्या बना लेना है सिंगल क्रॉस्या से हमने यह देखेंगे इसका कॉर्णर इसका कॉर्णर स्टीच किया थ्री चैन से एगें वान टू थ्री त्री चैन बनाएंगे और फिर इसी हॉल पर आएंगे इस हॉल पर हमें डबल क्रॉस्या बनाना है यह देखेंगे यहां पर हमने सिंगल क्रॉस्या बनाया था और फोर चैनल थ्री चैन से स्टिच किया फिर थ्री चैन का बनाया और डबल क्रॉस्या बनाया अब इस पर वान टू थ्री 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 चैनल लेंगे और यह ज और सिंगल कुर्सिया बनाने के बाद अब इस पे आएंगे इस पे हमें 1 2 3 4 5 6 7 7 फंदे पे इस तरह से 5 6 पे 6 पे 6 वाले चैन पर लेंगे कर दिखेंगे यहाँ से हमने 6 का चैन यह जो है उससे स्टीच कर दिए इसटीच करने के बाद फिर यहां जो जाहन से स्टार्ट किया था उस पे आ के हम इस तरह से Bell हमांए यहां देखेंगे यहां पर हमने यह कॉर्णर स्टिच्च और फिर स्टेंड़ पर इसे स्टिच्च किया संडर को अब इसमें एगें वान टू ठीका चैन बनाएंगे और फिर यह वाला ये जो चैन वाला हूक था उसपे हमें सॉरी इसमें डबल क्रॉश हाँ बनेगा ये डबल ग्रॉश बनाया थे इस तरह से तुम्पलट हुए यहां था है डबल क्रॉश हो गया अब यहां पर एगेन वान तू तू और फीर हमें इस पर ज्वाइन करना है यह बैक साइड पर बैक साइड को जोईंट करेंगे फिर हमें यहां पर काउंट करना होगा वान टू त्री फोर फाइव सिक्स यह सिक्स वाले हूप पर हम आएंगे और इसे स्टिच कर देंगे इस तरह से यानि कि सिंगल क्रॉस यह बनाएगे यह सिक्स इस तरह बनाया है और तो यह कुछ इस तरह से स्टिच होता जाएगा यह देखिए तो सॉल्डर हमारा स्टिच हो रहा है एगेन यहां पर वान टू थ्री का चैनल लेंगे और फीद इसी होल पर जहां पर हमने स्टार किया था इसके द डबल पॉया यह हमारा इस तरहस स्टिच हो गए स्टिच होने के बाद अब हमें पूरी रोग कंपलेट करना है करने कि लिए यहाँ पर फंदे लेंगे और जो जो चैन हमने बना आए थे फ्लावर फंब बनाते समय उसी पाफ में डाल के डबल प्रोश कर बनाएंगे एग Two, Three, Four Four चैन र भी रसी फैड डबल प्रोश लाकर लेंगे इस तरह से एगें नेक्स्ट पर जाएंगे इस पर फैड उन दॉल क्रश्या,ν त्रही ने पूरी रोव बना लना में है फिर इसपे ज्वाइंट करना है मैं यहां तक बना लेती यह फिर दीखाती है इस तरह से यह को अब मैं सामने करी फिर इस driven कृष एत builder जुएंट करने के लिए दिखिए एक कारणार में जुएंट है तो हमें एक दूसरे क机band करना है तो यह हमारा कोई इस तरह से होगा है का यह को दो पहले हिए यह सेंटर से यह से वाणलिकर यानि कि यह को प्ला यह फ्लावर जो तांडल डिख गूर रहा है यहां देखेंगे यह जो हमने बनाया यह बनाते हुए यहां तक आ गया है अब इस कॉर्णर पे जैसे यह कॉर्णर पे हमने बनाया अब इससे स्टीच करने है हमें 123 और जैसा कि हमने एक फ्लावर के साथ यहां स्टीच किया है तो अब हमें नेक्ट जो है तीसरे फ्लावर के पास आएंगे इस तरह फ्लावर के पास आएंगे और इसका जो यह सेंटर है उससे वान टू थ्री जैसा उसमें हमने जोड़ा है ठीक उजी तरह सेंटर से यह सेंटर हो गया वान टू थ्री यहां पर हमें इस तरह से इस्टीच करेंगे इस तरह से इसको साइज बना लेंगे यानि की बराबर कर लेंगे और उस पे हमें स्टीच करना है अब इस पे वान टू थ्री और इस पे आएंगे यह कोर्नर पे जैसा हमने पहले में जॉइंट किया है ना सेम उसी तरह करने हैं यह देखिए कॉर्णर जॉइंट हो गया अब इस पर वान टू थी का चैन बनाना है और यह दोनों लूप का जो है भल्ब का सेंटर जो है वहां पर आकर सिंगल क्रॉश्य बनाएंगे और फिर यहां आएंगे इस पर भी उसी तरह यह फ्लावर का सेंटर है यह फ्लावर के सेंटर पर एक जॉइंट लगाएंगे इस तरह से सिंगल क्रॉश्य बनाएंगे और फिर यह सिंगल क्रॉश्य इसी हॉल पर बनाएंगे एकेन वान टू घृट का चैनल नेंगे और फिर यह साइड इस कॉर्णर पे आएंगे इस कॉर्णर पे जो चैन वाला हूथ है उस पे हम डबल ट्रेंगे और वान टू धू घृट का चैनल एगी इस पे जाइनड ऐसे हमने इस पर देखेंगे यहां पर हमने one, two, three, four पर gap किया यानि फिर हमें इस पर आन है अपना distance देख लेंगे अज distance के मुताब अनुशार हमें इस तरह से stitch कर लेंगे जैसा हमने पहले मिकीया है अब यह टर्ल लेंगे और फिर इस चैन वाले हॉल पे आकर हमें इस तरह से डबल प्रॉश्य बनाने है अब डबल प्रॉश्य बना लिया अब एगें सेम प्रोसेस अब इधर इस साइड में हमें इस तरह से ये वाला बनाना है यानि किनारे एक तरफ का पैटरन को बनाके कम्प्लेट कर लेना है वान टू ट्री फॉर और एगें सेम हॉल पे इस तरह से इस तरह से हम पूरी रोग कम्प्लेट कर लेंगे तो यह कुछ इस तरह से कम्प्लेट होगा यह देखिए इस तरह से complete कर लेते हैं इस तरह से देखेंगे यह देखिए यह joint हो गया है अब यहां जहां से हमने start किया था यानि यह back side का इस पर है इस पर भी हमने इसे joint किया और अब इस पर लेकर इससे slip stitch कर लेंगे और इसको cut कर लेंगे यहां देखेंगे cut कर लिया और इसे इस दागे को अंदर की और खीच लेंगे और इसे cut कर लेंगे तो यह कुछ इस तरह से तैयार हो जाएगा अब इससे seal लेने है अब इसके किनारी से इसको उल्टा कर लेंगे और इसकी सिलाई जो करेंगे ना यहां देखेंगे इसकी सिलाई हमें यह border to border करनी है और यहां पे जितना तक आएगा हमें उसे उतना ही तक सिलना है इसे छोड़ देना है यह जो किनारी होगी ना इससे छोड़ देंगे और इससे सिल तक त्यार कर लेंगे मैं सिल लेती हूं फिर दिखाती हूं यहां देखेंगे यह देखें यह दोनों तरफ हमने सिल लिया और यह जो gapy है ना यहां पी हमने इसे इतना तक छोड़ा है इस तरह से हमें दोनों तरफ सिल लेने हैं जैसा कि हम नहीं यहां पर सिल लिया अब सिफ मैं सीधे तरफ से दिखा करूँ यहां देखेंगे है यह सिलने के बाद यह बिल्कुल कमप्लेट है और यह इस तरह से डिखेगा तो इस तरह हम इसे बना सकते हैं तो थोड़ा सा हैबी लुग देने के लिए मैंने यहां पर रीबन बनाई है जो हमने सौडर पर लगाया है और इसी को इस तरह से गले पर इस तरह से लुग देने वादी हो इस पर पर एक मैने पहले से यह जो छोटा फ़लावर है यह बनाए है जो हमारे चैनल पर भी अपलोड है आप उसकी मदद से इसे बना सकते हैं अब मैं इसी स्टीच करने वाली हो इसे मैं ठीक इसके सेंटर पे इसे मैं भी हटा देती हूं और यह जो है ना यह जो सेंटर है सेंटर पे हम इसे स्टीच करेंगे तो यहां देखेंगे यहां हमने इसे स्टीच कर लिया अब इस पर यहां जो रीवन बनाया है इसे एक जो है इसे इसे मैं इसे अंदर से ही स्टीच कर देती हूं यहां देखेंगे इसे मैंने स्टीच कर लिया है अब इस पर यह इस रीवन पर हमने लास्ट में जो है ना यह देखिए लास्ट में इसके उपर टेंग चैनल लेकर के इस तरह का बना लिया है इसे भी हम इस तरह से आगे तरफ से ऐसे पसाद कर इसे क्लिक के तरह इसे लगा लेंगे यह देखिए हमारा कुछ इस तरह से त्यार हो गांगे इस तरह कर कंप्लिट हो जाएगा झाल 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 झाल